आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Everyone, Question है Write critical notes on Eutrophication और Algol Bloom किसकी बात हो रही है? यहाँ पर बात हो रही है Eutrophication की Eutrophication के लिए है हम दूसरा term यूज करते हैं उसे हम कहते हैं Algol Bloom क्या कहते हैं? Algol Bloom Eutrophication के बात करें तो basically क्या होता है? जो Water Bodies होती है Water Bodies से हम क्या समझ सकते हैं? जैसे कि Lacks होई, Reverse होई इनमें क्या होता है? Suddenly एक Amount में basically nutrients की value बढ़ने लगती है और वो nutrients basically क्या होते हैं? या तो वो minerals हो सकते हैं या तो कोई दूसरे nutrients हो सकते हैं जिनकी value एक sudden way में किसमे Water Bodies में बढ़ जाती है और वो Water Bodies हो सकती है like Lacks हो गया, Rivers हो गई, Ponds हो गया यहाँ पर क्या है? उनका value बढ़ रहा है ठीक है, अब basically इनका value बढ़ रहा है तो हो क्या रहा है? ठीक है इनके बढ़ने से जो Water Body है ठीक है, उन Water Body में एक पूरी layer form हो जाती है algal bloom की, किसकी? algal bloom की महाँ परी colony form हो जाएगी ठीक है, उस colony के form होने से result क्या मिलेगा? basically जब वो algal bloom वहाँ पर form हो जाएगी, तो वो क्या करेगी? वो वहाँ पर dominant रहेगी क्या रहेगी? dominant रहेगी ठीक है, और उनहीं के dominant होने की वज़े से basically जो दूसरी Water Life है ठीक है, यानि जो Aquatic Plants and Animals है, उनकी Life and खत्रे में आ जाएगी, यानि वो मर भी सकते हैं, ठीक है, और उसी के वज़े से क्या होता है? Water भी contaminate होता है, क्या होता है? Water भी contaminate होगा, अब Water contaminants कैसे बढ़ेंगे? Water contaminate का main reason होता है कि Algal bloom basically क्या रहेगी? organic क्या रहेगी? और क्या करेगा water contamination भी increase होगा? Thank you!